हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल आर के स्टडी पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। Opreting system का MCQ क्वेश्चन लेकर आ चुके हैं गाइज, और आज हम लोग सेट दूसरा लगाएंगे, ठीक है। सेट नंबर वन ख़त्म कर दिए थे, आज सेट दूसरा लगाएंगे और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ईजी क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। तो सभी लोग यहाँ पे क्लास को एक बार शेयर कर देंगे जल्दी से सेशंस को, और सभी लोग ज्वाइन हो जाएंगे तो हम लोग क्लास को स्टार्ट करेंगे। आप सभी को पता है गाइज, फ्री Pdf के लिए हमारे teligram से जुड़ सकते हैं। teligram पे वहाँ पे फ्री Pdf आपको मिलती रहती है, तो वहाँ से आप लोग फ्री कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ भी छोटी मोटी सूचनाएं वहीं पे आपको मिल जाती है, तो वहाँ पे आप सिंपली ज्वाइन हो सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। और यहाँ पे आपके लिए हम, आ, जो, आ, डी बी एम एस और Java operating system, e commerce and digital marketing सारे के सारे क्लास ले रहे हैं, तो आप लोग सभी को ज्वाइन कीजिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं आज का। तो आज का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। सो गाइस, Opreting system का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। देखते हैं कितने लोग जवाब दे पाते हैं, ठीक है। Which of the following is not an Opreting system, इनमें से कौन Opreting system का भाग नहीं है कह सकते हैं, ठीक है। कह रहा है कि इनमें से Opreting system कौन नहीं है, विंडोज, लिनक्स, ऑरकल या DOS। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे, ठीक है, कि जो हमारा Opreting system है इनमें से कौन सा नहीं है। तो सभी को पता है गाइस कि जो विंडो है ये हमारा Opreting system है, ये लिनक्स भी जो है ये भी हमारा Opreting system है, ऑरकल, ऑरकल हमारा Opreting system नहीं है, ठीक है। DOS ये भी है, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स Opreting system ये भी हमारा Opreting system के अंतर्गत में ही आता है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी दे रहे हैं, सी जे राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। देखते हैं कितने लोग जवाब दे पाते हैं। When was the first Opreting system develop, यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो हमारा Opreting system है उसका डेवलप सबसे पहले कब किया गया था। 1948, 1949, 1950 एंड 1951। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि प-, Opreting system का सबसे पहले डेवलप कब किया गया था। देखते हैं कितने लोगों को पता है कि जो Opreting system है उसका डेवलप कब किया था, ठीक है। सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो आई होप गाइज कि आप सभी लोग अच्छे आंसर दे रहे होंगे, ठीक है। सो गाइज, इस, अ, क्वेश्चन नंबर थ्री का जितने लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं, C is a right answer. मैंने Opreting system का जो प्रथम बार डेवलप किया गया था 1950 में, ठीक है, 1950 में प्रथम बार डेवलप किया गया था Opreting system का। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं, C is a right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। When are M S window operating system, um, proposed, यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो हमारा एम एस विंडोज है, ठीक है, एम एस विंडोज है उसकी प्रस्तावित कब दी गई थी। सभी लोग यहाँ पे, आ, बताने की कोशिश करेंगे कि जो हमारा M S window operating system है उसकी प्रस्तावित कब दी गई थी। 1994, 1990 में, 1992 में या 1985 में। सभी लोग को यहाँ पे पता होना चाहिए कि जो एम एस विंडोज है, ठीक है, इसकी प्रस्तावित कब दी गई थी। सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे।
तो गाइस यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं, डी इज राइट आंसर। मैंने 1985 में M S window operating system की आ, जो प्रस्तावित हुई थी, ठीक है, प्रस्तावित की गई थी 1985 में। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं, डी इज राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। What is the full name of F A T? F A T का फुल नाम बताइए। File attributes table, file allocation table या फंड एट्रीब्यूट्स टेबल या फॉर्मेट एलो एलोकेशन टेबल। जल्दी से सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि इसका आंसर क्या हो सकता है। सेवन का सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि सेवन का F A T, F A T का फुल फॉर्म क्या होगा। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे पहला आपका दिया गया file attributes table, file allocation table या फंड एट्रीब्यूट टेबल या फॉर्मेट एलोकेशन टेबल। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो आप सभी को पता है गाइज कि जो हमारा एफ ए टी का है, ठीक है, तो एफ ए टी का फुल फॉर्म होता है फाइल एलोकेशन टेबल। यानी जितने लोग आप यहाँ पे बी ऑप्शन दे रहे हैं, बी इज राइट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन समझ चलते हैं। गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। B I O S is use, B I O S का यूज किसके लिए किया जाता है? By operating system, by compiler या बाय इंटरप्रेटेड या बाय एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। किसके लिए यूज किया जाता है? सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे। B I O S is used, माने बी आई ओ एस के किस लिए यूज किया जाता है? Operating by operating system, by compiler या बाय इंटरप्रेटेड या फिर बाय एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, किस लिए यूज किया जाता है? सभी लोग आंसर करेंगे यहाँ पे। सो, जितने लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं बाय Opreting system, वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दिए हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस नाइन क्वेश्चन बहुत ही ईजी और बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, तो सभी लोग यहाँ पे आंसर करने की कोशिश करेंगे। What is the mean, what is the mean of the booting in the operating system. यहाँ पे कह रहा है कि जो Opreting system में बूटिंग का मतलब क्या होता है। सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि what is the mean of the booting in the operating system. Operating system में बूटिंग का मतलब क्या होता है? Restarting computer, install the program, to scanner, to off, to turn off. सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे, देखते हैं कितने लोग जवाब देते हैं। अगर Opreting system का यूज करते हैं तो सभी को पता है, पता होना चाहिए कि जो बूटिंग होती है Opreting system में किस लिए की जाती है। सो गाइस यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। यानी जो हमारी बूटिंग होती है Opreting system के अंदर में रीस्टार्टिंग कंप्यूटर, कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए बूटिंग का यूज किया जाता है, यानी option number A is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे, देखते हैं कितने लोग जवाब दे पाते हैं। व्हेन डज पेज फॉल्ट, यहाँ पे दिया गया है एक और, यहाँ पे सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि जो हमारा पेज है वो फॉल्ट कब होता है। सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि पेज हमारा कब फॉल्ट होता है। पहला है कि the page in presented in memory, जब मेमोरी को प्रेजेंटेड करते हैं पेज फॉर्म में। दूसरा क्या है डेडलॉक एक कोर्स में, या फिर the page does not presented in memory, या द बुफरिंग एक कोर्स। तो यहाँ पे सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे जो हमारा पेज है वो डिफ़ॉल्ट कब उपयोग होता है, मतलब दिखाया जाता है, पेज का डिफ़ॉल्ट कब आता है, सभी लोग जवाब देंगे यहाँ पे। सो गाइस जितने लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं वो सभी लोग राइट हो जाएंगे, यानी the page does not presented in memory. ठीक है, तो option number C is a right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। What is the full name of the D S M? D S M का फुल फॉर्म क्या होता है, सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। पहला आपका दिया गया डायरेक्ट सिस्टम मॉड्यूल, या फिर डायरेक्ट सिस्टम मेमोरी, या डोमालाइज्ड सिस्टम मेमोरी, डेमोलाइज्ड यहाँ पे लिखा गया है डिस्ट्रीब्यूट शेयर मेमोरी। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि डी एस एम का फुल फॉर्म क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। सभी लोग क्वेश्चन पढ़ लिए होंगे और समझ भी गए होंगे। डी एस एम का, डी एस एम का फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो यहाँ पे गाइस जितने लोग ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं, डी इज ए राइट आंसर, सभी को पता होना चाहिए डिस्ट्रीब्यूट शेयर मेमोरी इसका फुल फॉर्म होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। What is the full name of the I D L? I D L का फुल फॉर्म क्या होता है? Interface definition language, interface direct language, interface data library, none of these. सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि जो हमारा आईडीएल होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है। आईडीएल का फुल फॉर्म क्या होता है? Interface definition language, interface direct language, interface data library, none of these. So guys यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं यानी इंटरफेस डिफिनेशन लैंग्वेज, वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे, यानी right answer is A, interface definition language. ठीक है, समझ के चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे कि which of the following is a single user operating system. कह रहा है कि सिंगल यूजर Opreting system है, इनमें से बताइए कौन सा है? Window, M S C, M S D O S या फिर none of these. Single user, single user operating system इनमें से कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए में दिया गया विंडोज, बी में दिया गया एम एस सी, तीसरा में आपका एम एस डी ओ एस, फिर आप नन ऑफ these. सभी लोग आंसर करेंगे। तो यहाँ पे गाइस जितने लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं, C is right N M S D O S. ठीक है, तो जितने लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं, C is a right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट और easy question, the size of virtual memory is based on which of the following. सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। पहला आपका सीपीयू, रैम, एड्रेस बस या फिर डाटा बस। क्वेश्चन को समझ लेंगे कि जो हमारा वर्चुअल मेमोरी होती है, ठीक है, वर्चुअल मेमोरी की जो साइज होती है किस बेस के आधार पे होती है, किस बेस पे आधारित होती है, इस बात को समझेंगे कि ट्वेंटी का कि जो हमारा वर्चुअल मेमोरी है उसकी बेस किस पे आधारित होती है, सीपीयू पे, रैम पे, एड्रेस बस पे या डाटा बस पे। सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि जो हमारा वर्चुअल मेमोरी होती है, ठीक है, वर्चुअल मेमोरी सभी को पता होगा, हमने वर्चुअल मेमोरी वगैरह पढ़ाए हुए हैं, तो किस पे आधारित होती है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जो हमारा वर्चुअल मेमोरी होती है, ठीक है, ये एड्रेस बस पे आधारित होती है। किस पे? एड्रेस बस पे। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं, C is a right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और देखते हैं आपका कितने दिमाग है और कितना आप जवाब देते हैं, ठीक है। और जितने लोग बीच में क्लास छोड़ के जा रहे हैं उन लोगों को पढ़ने से तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो पढ़ना ही नहीं चाहते, इंजीनियर ऐसे ही बन जाएंगे बिना पढ़े। चलिए बहुत अच्छा है, जाइए। अगला जो क्वेश्चन है आप लोग स्क्रीन पे और सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे। Which of the following is a not application software. कहने का मतलब यहाँ पे ध्यान से समझ लेंगे, इसके बाद आंसर देंगे कि जो हमारा एप्लीकेशंस है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इनमें से कौन नहीं है, बताइए। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इनमें से कौन सा नहीं है? विंडोज सेवन दिया गया, वर्डपैड या फोटोशॉप या एम एस स्केल। सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे अप, जो सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है पूछ रहा है कि सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन इनमें से कौन सा नहीं है। तो आप सभी को पता है कि वर्ड पैड जो है ये आपका अप्लीके सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन होता है और फोटोशॉप भी आपके सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस होते हैं, एम एस स्केल भी आपके सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस होते हैं। लेकिन जो आपका विंडोज़ सेवन होता है, ठीक है, विंडोज़ सेवन है आपके सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस नहीं होते हैं। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दे रहे हैं वो राइट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन मज़ेदार है और ये सभी लोग आपकी स्क्रीन पे और सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। देखते हैं कितने लोग जवाब दे पाते हैं। Which of the following support Windows sixty four bits. जो हमारा विंडोज सिक्सटी फोर बिट्स की होती है वो किसको सपोर्ट करती है, किस विंडोज की, मतलब किसको सपोर्ट करती है? विंडो एक्स पी को, सॉरी विंडोज एक्स पी को, या विंडोज टू जीरो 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 को, या विंडो नाइनटीन नाइन्टी एट को, या फिर नन ऑफ the. सभी लोग जवाब देने की यहाँ पे कोशिश करेंगे कि जो हमारा which of the following support Windows sixty four bits, जो सिक्सटी फोर बिट्स के विंडोज है उस वो किस विंडो को सपोर्ट करता है। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने देंगे। Window X P, window two thousand, window nineteen ninety eight या नन ऑफ these.
तो गाइस यहाँ पे सभी को पता है कि जितने लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वो करेक्ट हो जाएंगे, यानी विंडो एक्सपी, ठीक है, यानी विंडो 64। इस बात को सभी लोग ध्यान में रख लेंगे कि जो हमारा विंडो 64 बिट्स होते हैं वो विंडो एक्सपी को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो option number A is a right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। Which of the following window does not have a start button. यहाँ पे कहने का मतलब ध्यान से समझ लीजिएगा, इसके बाद सभी लोग आंसर देंगे कि जो हमारा विंडोज है ना, कौन सा ऐसा विंडोज है जो स्टार्ट बटन उसमें होता ही नहीं है। सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि ऐसा कौन सा विंडोज है जिसमें स्टार्ट बटन होता ही नहीं है। विंडोज सेवन, विंडोज एट या विंडोज एक्सपी या नन ऑफ these. सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे कि जो हमारा विंडोज होता है वो कौन सा ऐसा विंडोज होता है जिसमें स्टार्ट बटन होता ही नहीं है। Start button is not allow for any, इसमें से कोई भी विंडोज होगी। सभी लोग जवाब देंगे, देखते हैं कितने लोग जवाब दे पा रहे हैं, ठीक है। तो आप सभी को बताया गया कि विंडोज़ सेवन में ये रहती है और विंडो एक्सपी में भी रहती है। नन ऑफ this तो ये हो नहीं सकता क्योंकि इसका ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे विंडोज जो एट दे रहे हैं, ठीक है, विंडो एट जो दे रहे हैं, विंडोज एट, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जितने लोग बी दे रहे हैं, बी is a correct answer, ठीक है। तो आप सभी को यहाँ पे याद रखना चाहिए कि Windows does not have a start button for Windows eight, ठीक है, विंडोज में नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइज अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। Which of the following operating system does not support more than one program at a time. यहाँ पे कह रहा है, ध्यान से समझ लीजिए क्वेश्चन, इसके बाद सभी लोग जवाब देंगे। Which of the following operating system does not support more than one program at a time. यहाँ पे कह रहा है कि जो हमारा Opreting system के अंतर्गत में ऐसा कौन सा प्रोग्राम है, कह सकते हैं गाइज कि यहाँ पे जो हमारा कह रहा है कि जो हमारा Opreting system, इनमें से कौन सा Opreting system है, देखिए सारे के सारे Opreting system है, तो कह रहा है कि इनमें से कौन सा ऐसा Opreting system है जो एक या एक से अधिक बोल सकते हैं, ठीक है, जिन जो प्रोग्राम को सपोर्ट नहीं करता है, जो एक या एक से अधिक जो प्रोग्राम्स होते हैं Opreting system के अंतर्गत में उसको सपोर्ट नहीं करता, उनका नाम यहाँ बताना है, लिनक्स, विंडो या एमएससी या डीओएस। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन समझ गएंगे कि which of the following operating system does not support more than one programs at a time. कह रहा है एक से एक टाइम पे एक से ज़्यादा को सपोर्ट नहीं करता है। तो यहाँ पे सभी को लोगों को पता होना चाहिए गाइज कि जो हमारा Opreting system के अंतर्गत में एक या एक से अधिक जो प्रोग्राम्स होते हैं उनको डीओएस सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स Opreting system ये सपोर्ट नहीं करता। तो जितने लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं, D is a right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे, देखते हैं कितने लोग जवाब देते हैं। Which of the following is a condition that case deadlock. यहाँ पे कह रहा है कि जो डेडलॉक हमारा है किस बेस पे, ठीक है, या किस कंडीशन पे, यहाँ पे ये दो भी दो सवाल हो सकते हैं, किस बेस पे या किस कंडीशन पे हमारा जो प्रोग्राम्स है उसको रन नहीं करने देता है। इस बात को समझेंगे कि which of the following is a condition that case deadlock, किस केस के, किस बेस पे या किस केस पे, दोनों बोल सकते हैं कि किस बेस पे हमारा जो डेडलॉक है वो कंडीशन को फॉलो नहीं करने देता। तो यहाँ पे देखिए आपका दिया गया है mutual execution, hold and wait, circle wait, no preemption और लास्ट में ऑल ऑफ these. तो आप सभी को यहाँ पे गाइज याद होना चाहिए कि जो हमारा कंडीशन दैट केस डेडलॉक होती है वो इन सभी पे फॉलो करता है, यानी ऑप्शन नंबर जितने लोग यहाँ पे ये दे रहे हैं ऑल ऑफ these, वो सभी लोग यहाँ पे राइट हो जाएंगे, ठीक है। एक एक्स्ट्रा हो गया है तो ये सारे को फॉलो करता है, इस बात को समझ लेंगे कि ये सारे को फॉलो करता है। यहाँ पे ई ऑप्शन भी दे दिया गया, तो यहाँ पे जितने भी हैं सारे के सारे को फॉलो करता है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ई देंगे वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे कि who provide the interface to access the service of the operating system. यहाँ पे कह रहा है कि जो हमारा Opreting system है, ठीक है, कौन से इंटरफेस को एक्सेस करने पे हमारी जो सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड होती हैं। API, system calls, library, assembly instruction. सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि who, who provide the interface to access the services of operating system. तो यहाँ पे सभी लोग याद रखेंगे कि, अ, जो हमारा सिस्टम कॉल होता है, ठीक है, system call is provide the interface to access the services of operating system. Okay, तो यहाँ पे जितने लोग Opreting system, सिस्टम कॉल्स दे रहे हैं जवाब, वो सभी लोग स-, सही हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। नहीं, option number B is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे गाइस, आप सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे 28 का। Where are the place the list of process that are the, um, prepared to be executed and waiting. यहाँ पे कह रहा है कि जो एग्जीक्यूटेड एंड वेटिंग का निष्पाद होता है वो हमारे किस बेस पे या कह सकते हैं कि कहाँ पे समाहित होती है, या बोल सकते हैं गाइज कि किस सूची में रखी जाती है। एग्जीक्यूटेड एंड वेटिंग को, अ, किस, अ, सूची में यहाँ पे रखी जाती है, सभी लोग जवाब देंगे। जॉब क्यू में, रेडी क्यू में, एग्जीक्यूशन क्यू में या प्रोसेस क्यू में। किस, अ, क्यू में यहाँ कर सकते हैं, किस सूची में रखी जाती है, इस बात को समझेंगे कि where are place the list process that are the prepare to be executed and waiting. Executed और वेटिंग जो होती है ये किस लिस्ट में रखी जाती है, इस बात को यहाँ पे जवाब देना है। जॉब क्यू में, रेडी क्यू में, एग्जीक्यूशन क्यू में या प्रोसेस क्यू में।
तो आप सभी को यहाँ पे पता होना चाहिए कि जब हमारा कोई प्रोसेस होता है, ठीक है, जब हमारा कोई प्रोसेस होता है, यहाँ पे लिखा गया है place the list of process are that prepare to be executed and waiting. जब हम कोई किसी को रन कराते हैं ना, यहाँ पे सिंपली यहाँ पे समझ जाएंगे क्वेश्चन, तो आप सभी को यहाँ पे जवाब देंगे। एग्जीक्यूटेड एंड वेटिंग, जब हम किसी चीज़ को रन कराते हैं या वेटिंग स्थिति में होते हैं तब हम किस में रहते हैं, आप समझ जाइएगा। जैसे कि हमें ये किसी चीज़ यहाँ पे कोई वर्क करना है, ठीक है, ये कोई वर्क है, इसको करना है तो बोल सकता है एग्जीक्यूटेड यानी रन अवस्था में। ये जब हम इसको रन अवस्था में करेंगे या वेटिंग में, तो यहाँ सबसे पहले हम लोग किस स्थिति में रहते हैं, जॉब क्यू तो हो नहीं सकता, ठीक है, एग्जीक्यूशन क्यू और यहाँ प्रोसेस क्यू। सबसे पहली बात यहाँ पे दोनों पूछा गया एग्जीक्यूटेड एंड वेटिंग, तो हम लोग उसमें रेडी स्थिति में होती है, रेडी क्यूज में, ठीक है, रेडी क्यू में। तो यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे राइट हो जाएंगे, यानी हम लोग रेडी स्थिति में होते हैं तब जाके हम लोग उसका वर्क करते हैं उस पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। Who among the following can block the running process. Running plus, running process में कौन से ब्लॉक में, आ, कौन से ब्लॉक को रन करा सकते हैं, यहाँ पे सभी लोग जवाब देंगे। Who among the following can block the running process. Running process में सो गाइस यहाँ पे ध्यान से समझ लीजिएगा कि जो रनिंग प्रोसेस होता है हमारा, ठीक है, रनिंग प्रोसेस में किस ब्लॉक, आ, को, किसको ब्लॉक कर सकता है, इस बात को यहाँ पे समझेंगे कि who among the following can block the running process. Running process के समय किसको ब्लॉक कर सकता है, फॉर्क को, रीड को, डाउन को या ऑल ऑफ these. सभी लोग यहाँ पे कोशिश करेंगे जवाब देने के लिए कि रनिंग प्रोसेस में किसको ब्लॉक करेगा। यहाँ पे ब्लॉक था ना, तो ब्लॉक करेगा, तो यहाँ पे फॉर्क को भी, रीड को भी, डाउन को भी, तो ऑल ऑफ these. जितने लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं, डी इज राइट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चल। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग जवाब दीजिएगा। आज का ये लास्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन हम आप, आपके लिए बहुत ईजी रखते हैं और आप सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। What is a Microsoft Windows. जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट विंडो है वो क्या है, Opreting system है, ग्राफिक प्रोग्राम है, वर्क प्रोसेस है या डाटाबेस प्रोग्राम है। सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है कि जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है वो क्या है, Opreting system, ग्राफिक प्रोग्राम या वर्ड प्रोसेस या आपका डाटाबेस प्रोग्राम। यहाँ पे सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे, देखते हैं कितने लोग जवाब देते हैं, ठीक है। सभी लोग का हम देख रहे हैं कितने लोग यहाँ पे सही से आंसर दे रहे हैं, ठीक है। तो सभी लोग राइट आंसर दीजिए। सो गाइस जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वो राइट हो जाएंगे, यानी Opreting system, माइक्रोसॉफ्ट विंडो जो हमारा आता है Opreting system होता है, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दिए हैं ए इज राइट आंसर। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। क्लास में जुड़ने के लिए सभी को धन्यवाद। Bye bye, take care.